मेरठ पुलिस को उस वक्त बड़ी सफलता हाथ लगी जब पुलिस ने 320 बोरियों से लदे ट्रक पर कब्जा करने वाले चार बदमाशों को मुठभेड़ के बाद धर दबोचा। दरअसल बदमाशों ने ट्रक पर कब्जा कर ड्राइवर विकास को बंधक बना लिया था। विकास जैसे तैसे भागकर रोहटा थाना पहुंचा और पुलिस को मामले की सूचना दी, जिसके बाद ही पुलिस और बदमाशों के बीच मुठभेड़ हुई। मुठभेड़ में दो बदमाश घायल हो गए।
अभी अभी थाना रोहटा पुलिस की थोड़ी देर पहले एक शातिर बदमाशों से मुठभेड़ हुई है। मुठभेड़ में कुल चार बदमाश गिरफ्तार हुए हैं, जिसमें दो बदमाशों को गोली भी लगी हुई है। इनके उनको इलाज हेतु अस्पताल भेजा गया है। बदमाशों से जो पूरा एक ट्रक बरामद हुआ है, जिसमें चीनी भरी हुई है और चीनी के करीब इसमें 160 क्विंटल 320 बोरी लदी हुई है। ये चीनी कल ही इनके द्वारा लूटी गई थी किनौनी शुगर मिल से, जब ये चीनी मोदी नगर के लिए जा रहा था। बदमाशों ने ड्राइवर को बंधक बना के पूरी ट्रक लूट ली थी। पूरा ट्रक चीनी समेत बरामद हुआ है। बदमाशों की इको गाड़ी भी बरामद हुई है। भारी मात्रा में असलहे इनसे बरामद हुई। ये शातिर किस्म के लुटेरे हैं और इनसे अभी और पूछताछ की जा रही है और इनका आपराधिक इतिहास खंगाला जा रहा है।
किनौनी चीनी मिल से निकलकर मोदी नगर जा रहे ट्रक पर बदमाश पहले से ही घात लगाए बैठे थे। बदमाश पहले भी कई घटनाओं को अंजाम दे चुके हैं। बहरहाल पुलिस की बदमाशों से पूछताछ जारी है। मेरठ से आदिल रहमान की रिपोर्ट।